hello friends, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल excelwithmukul में ही। मेरा नाम है दोस्तों Mukul Jain. दोस्तों आज का टॉपिक है advanced pivot table. आज हम लोग advanced pivot table की बात करेंगे। दरअसल है क्या, pivot table वही है, बस क्वेश्चंस हमारे थोड़े से एडवांस हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आप लोग हमारे संग अभी नए जुड़े हुए हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो के बाद आपको pivot table आ जाएगी। तो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस राइट किए हुए हैं, ये थोड़े से एडवांस क्वेश्चन है, तो इन्हीं को हम सॉल्व करेंगे अब pivot table में। तो उससे पहले हम लोगों को डेटा जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों डेटा मैं इसलिए आपको बार-बार बता रहा हूँ क्योंकि जितना अच्छी तरीके से आप डेटा समझ लोगे उतनी अच्छी तरीके से आप pivot लगा पाओगे। तो एक बार डेटा देख लीजिए क्या है। सबसे पहले लिखा हुआ है एम्प्लॉय नेम, एम्प्लॉयज़ के नेम है यहाँ पे, डिपार्टमेंट है यहाँ पे, डेजिग्नेशन दी गई है एम्प्लॉयज़ की, उसके बाद सैलरी है, उसके बाद एज है, उसके बाद जेंडर है, उसके बाद ब्लड ग्रुप है एम्प्लॉय का, पेमेंट है कि फुल टाइम है कि पार्ट टाइम है, ज्वाइनिंग डेट है उसकी। उसके बाद यहाँ पे स्टेटस आ गया है। स्टेटस में क्या है यहाँ पे कि वो ओल्ड एम्प्लॉय है कि न्यू एम्प्लॉय है। बेसिकली न्यू एम्प्लॉय वो है जो अभी दो महीने से हमारे संग जुड़े हुए हैं करंट ईयर से, मतलब करंट डेट से। सिटी का मतलब है यहाँ पे कौन से सिटी में बिलोंग करता है वो एम्प्लॉय, कहाँ से आया है। पे टाइम में क्या है कि पे टाइम में यहाँ पे आवरली लिया हुआ है और एक लिया हुआ है हमने सैलरी। तो घंटों के हिसाब से पेमेंट लेता है कि उसकी पूरी सैलरी है। मतलब एज ग्रुप में क्या है यहाँ पे, यहाँ पे हमने एज ग्रुप में तीन, अब आप बकेट देख लो क्या है, यहाँ पे तीन बकेट है आपकी, थर्टी से बिलो है, थर्टी टू फोर्टी नाइन है और फिफ्टी प्लस है। ये हमने तीन बकेट बना रखे हैं यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे बैड हायर्स लिखा हुआ है, बैड जिसके आगे यस लिखा हुआ है, जिस रिकॉर्ड के आगे, जिस एम्प्लॉयज़ के आगे यस लिखा हुआ है, वो हमें बिना बताए चले गए हैं और या फिर बिना बताए उन्होंने नौकरी छोड़ दी है, वो हमारे बैड हायर्स में आ गए हैं यस, और बाकी सब नो, मतलब अभी काम कर रहे हैं या फिर अगर गए भी हैं तो बता के गए हैं। तो ये था हमारा पूरा डेटा। और अब एक बार हम लोग क्वेश्चन, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या है पहला। तो पहला क्वेश्चन उनसे कह रहा है top ten highest paid salary employees in each department. अब हमें क्या निकालना है दोस्तों, top ten highest paid salary वाले एम्प्लॉयज़ हमें निकालने हैं, वो भी डिपार्टमेंट वाइज। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे सबसे ज-, पहले जाएंगे हम लोग जो डेटा दिया गया हुआ उसमें। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और है, अब आप लोग एडवांस क्वेश्चन पढ़ रहे हो, अब आपको pivot बनाने का अपना थोड़ा सा तरीका चेंज करना पड़ेगा। पहले हम लोग क्या करते थे, सीधे पूरे टेबल सेलेक्ट करते थे, उसके बाद pivot यहाँ पे क्रिएट कर देते थे। तो अब क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे कंट्रोल ए प्रेस करना पड़ेगा, पूरी टेबल सेलेक्ट करनी पड़ेगी, उसके बाद इसको टेबल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। टेबल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, कंट्रोल टी। जैसे आप लोग कंट्रोल टी प्रेस करोगे यहाँ पे क्रिएट टेबल का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपके हेडर्स हैं टेबल में तो आप माई टेबल हैश हेडर्स यहाँ पे क्लिक कर दोगे, टिक कर दोगे, उसके बाद ओके कर दोगे।
तो होगा क्या, यहाँ पे आपकी टेबल बन जाएगी। कैसे पता चलेगा, यहाँ पे आपको डिज़ाइन टैब मिलेगा जिसमें आपको टेबल का नेम लिखा हुआ आएगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पे टेबल वन है तो हम इसको चेंज कर देते हैं यहाँ पे और लिख देते हैं एच आर डेटा। ये हमने टेबल का नेम डाल दिया दोस्तों। तो इस टेबल का नेम जो हो गया वो हो गया एच आर डेटा। तो अब क्या करेंगे, बस इंसर्ट पे जाना है आपको और यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पे इंसर्ट पे टैब पे, एक सेकंड खुल नहीं रहा है, इंसर्ट के टैब में मिलेगा आपको यहाँ पे pivot table. ये इंसर्ट के टैब में आपको pivot table मिलेगा। इस ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो ये आ जाएगा आपके पास एक पॉपअप बॉक्स। टेबल का नेम है आपको यहाँ पे मिलेगा। पहले आप याद कीजिए तो यहाँ पे रेफरेंस आता था, अब यहाँ पे टेबल का नेम आ रहा है। उसके बाद ये कहाँ बनानी है आपको, इसी में बनानी है, इसी वर्कशीट में बनानी है कि न्यू वर्कशीट में बनानी है। हमें न्यू वर्कशीट में बनानी है, हमने न्यू वर्कशीट पे यहाँ पे टिक कर दिया है और उसके बाद ओके। तो होगा क्या, इस तरीके से कुछ pivot table आपके सामने पहली बार नज़र आएगा। इस तरीके से, इस तरीके से पहली बार नज़र आएगा आपको। मैं क्या कर रहा हूँ, ये pivot table फील्ड उठा के यहाँ पे ले आ रहा हूँ जिससे आपको पूरा समझ में आया जाए। उसको यहाँ पे थोड़ा सा साइज को बढ़ा देते हैं। अब एक बार क्वेश्चन फिर से फटाफट रीड कर लेते हैं। उससे पहले मैं यहाँ पे इस पर लिख देता हूँ, यहाँ पे pivot table. अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है वही है, टॉप टेन हाईएस्ट हमें सैलरी एम्प्लॉयज चाहिए डिपार्टमेंट वाइज। तो दोस्तों यहाँ पे डिपार्टमेंट कहाँ आ रहा है, अगर आप देखोगे ध्यान से तो डिपार्टमेंट आपका यहाँ पे आ रहा है। डिपार्टमेंट ये है, एम्प्लॉयज़ हमारे ये हैं और सैलरी हमारा टैब ये दिया गया होगा। सेम यही चीज़ आपको pivot table में भी नज़र आएगी। कैसे नज़र आएगी ये देखिए दोस्तों, फील्ड आपको नज़र आएंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे डिपार्टमेंट चाहिए। तो मैंने क्या किया, डिपार्टमेंट को ड्रैग करके रोज़ में यहाँ पे रख दिया। तो जितने भी यूनिक डिपार्टमेंट है आपके, जितनी भी यूनिक लिस्ट है डिपार्टमेंट की, वो यहाँ पे आ गई। उसके बाद क्या किया, ये जो एम्प्लॉय नेम लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको ड्रैग करके यहाँ पे फिर से मैंने रोज़ में रख दिया है। तो यहाँ पे क्या हो गया है, डिपार्टमेंट में जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उस डिपार्टमेंट में उनके नेम यहाँ पे आ गए हैं दोस्तों। इसका व्यू अभी चेंज हमें करना पड़ेगा। हम कैसे करेंगे, यहाँ पे डिज़ाइन टैब में जाएंगे और डिज़ाइन टैब में आपको रिपोर्ट लेआउट मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे हम लोग टेबल टैबुलर फॉर्म लगा देंगे। तो टैबुलर फॉर्म में क्या होगा, अलग-अलग कॉलम में ये डेटा आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, अब इनकी हमें सैलरी चाहिए तो सैलरी की फील्ड उठा के हम लोग यहाँ पे वैल्यू में डाल देंगे। वैल्यू में क्यों डालेंगे, क्योंकि सैलरी नंबर में है और ये समेशन का आपको साइन दिख रहा है।
इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे सैलरी वैल्यूज़ में यहाँ पे रखी। अब क्या करना है, इसके बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है, सॉर्ट पे जाना है और सॉर्ट लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट करना है। तो आप देखोगे जिसकी सबसे ज़्यादा सैलरी है वो सबसे ऊपर दिखाई देगा आपको। ये देखिए दोस्तों, इस डिपार्टमेंट में इसकी सैलरी ज़्यादा है तो ये ऊपर आ रहा है। तो ये सॉर्ट हो गया आपका लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट सैलरी में। इसके बाद दोस्तों क्या करना है, एक छोटा सा स्टेप और है, ये सैलरी उठा के फिर से आपको ड्रैग करके यहाँ वैल्यूज़ में रखना है। तो होगा क्या, सेकंड लेयर सेम बना देगा। उसके बाद राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, शो वैल्यू एज में जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा रैंक लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, आप इस पर यहाँ पे क्लिक कर दोगे। एक सेकेंड, क्या हुआ, ये पॉपअप बॉक्स आ गया हमारे पास एक, जब हमने लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट प्रेस किया। उसके बाद आपको सिंपली ओके कर देना है। तो जैसे ही आप ओके कर दोगे, आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपके पास रैंक आ जाएगी एम्प्लॉयज़ की सैलरी वाइज। जिसकी सैलरी सबसे ज़्यादा है उसका फर्स्ट, जिसकी इक्वल है ninety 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 nine thousand, ninety nine thousand दिख रहा है, तो उसने टू रैंक यहाँ पे दे दी। और यहाँ पे थ्री फोर फाइव, हमें टेन चाहिए। हमें टेन कैसे चाहिए, हमें टेन ऐसे नहीं चाहिए पूरे पूरे टेन, हमें जहाँ तक हमारा एम्प्लॉयज़ काउंट करे। एक सेकेंड, ये कुछ फाइव हो गए, सिक्स सेवन एट नाइन टेन, इस तरीके से हमें लिस्ट चाहिए। तो वो कैसे करेंगे, यहाँ पे चले जाएंगे, ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे, वैल्यू फिल्टर्स में जाएंगे और टॉप टेन जो हमें दिख रहा है उस पर क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे। तो होगा क्या, जितने भी टॉप टेन सैलरी वाले एम्प्लॉयज़ होंगे वो यहाँ पे आपको फैच होके दिख जाएंगे। तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। ऐसे हम लोग ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अब चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, सेकंड क्वेश्चन में दोस्तों ये है कि कह रहा है कि how many employees who have salary in given bucket. मतलब क्या है इसका, कितने एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जो इस बकेट में हैं। तो वो कैसे निकालेंगे हम लोग, देख लीजिए एक बार। हम लोग गए उसी pivot table में जो लगी हुई है, आपको नई pivot table नहीं बनानी है। यहाँ पे हमने सब हटा दिया यहाँ पे। अब आप इसको कैसे बनाओगे, यहाँ पे आपको सैलरी जो दिख रही है आप इसको लगा लोगे रो वाइज।
तो जितनी तो सैलरी होगी, यूनिक सैलरी जितनी बन रही होंगी वो सब आपकी यहाँ पे आ जाएगी। जैसे thirty thousand, thirty one thousand, thirty two thousand, इस तरीके से सारी सैलरी आपके पास आ जाएगी। अब आपको बकेट्स बनानी है, टेन थाउजेंड का गैप है बीच में। अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन एक सेकंड में दिखा देता हूँ। अगर आप ये क्वेश्चन ध्यान से देखोगे तो टेन थाउजेंड का बीच में गैप है सब में सैलरी में। तो करना क्या है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है, इसी पे ग्रुप पे जाना है, यहाँ पे स्टार्टिंग नंबर और एंड नंबर अपने आप आ जाएगा। और यहाँ पे आपके पास कोई भी नंबर हो आप इसको चेंज कर दोगे टेन थाउजेंड से। करेगा क्या, टेन थाउजेंड का गैप कर देगा थर्टी थाउजेंड वन लाख के बीच में, तो आपकी बकेट्स बन जाएंगी यहाँ पे। जैसे आप ओके करोगे तो देखिए बकेट बन गई यहाँ पे, छोटा कर देता हूँ मैं, तो ये बकेट बन गई है यहाँ पे। उसके बाद अब आपको करना क्या है, ये जो बकेट बनी है इस पे नंबर ऑफ एम्प्लॉय चाहिए, तो सिंपल है, एम्प्लॉय नेम को आप ड्रैग करके वैल्यू में यहाँ पे रख दोगे तो काउंट ऑफ एम्प्लॉय यहाँ पे निकाल के आपको दे देगा। तो इस तरीके से ये बकेट में आपको बताएगा कि seventy two seventy two seventy nine thousand nine hundred ninety में नाइन में फाइव एम्प्लॉयज़ है केवल, और इस लैब में इतने हैं और इस बकेट में इतने हैं। तो ये सब बकेट में आपको नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ बता देगा। दोस्तों ये था दूसरा क्वेश्चन। तो हमारा ये फर्स्ट क्वेश्चन और ये सेकंड क्वेश्चन हो चुका है। और दोस्तों अगर आपको ऐसी वीडियो पसंद आ रही हैं और आप अगर और देखना चाहते हैं तो हमारा पेज फॉलो कर लीजिए excelwithmukul। और हाँ दोस्तों, जिसको नीड है pivot table की उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। तो ये थे दोस्तों ये क्वेश्चंस, और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय।